नितिष चाचा का नाम पहले नितिष चाचा रखा गया फिर पल्टुराम रखा गया अब इनका नाम महा पल्टुराम हो गया अब इनका घर वापसी है अब इनका कुछ नहीं होने वाला है जो हमारे नितिष चाचा है वो आलू है वो बैगन के साथ भी अच्छे लगते हैं म पटना में भयंकर ठंड के बीच राजनीती में गर्मा हटा गई है कयासों का बजार गर्म है राजनीती सरक कही जाने वाली वीर्चंद पटेल में चाय की सुस्की ले रहे हैं लोगों का जोस भी हाई है बीज़पी ऑफिस से लेकर जड्यू का रियाले तक कयासों का दोर जारी है मौझूदा राजनीती की स्थिती को देखते हुए हर पहलू पर लोग वीचार बिमर्ज करते हुए दिखाई दे रहे हैं ऐसे में जब हमने इन लोगों से इनका वीचार जाना तो सबका यही कहना था कि यह बिहार में पहली बार थोड़ी हो रहा है आप देख रहे हैं जैसे चाय दुकान पर जैसे चूरा छना रहा है बस आज साम तक जो गर्मिया जो महौल है मौसं भी बहुत गर्माहट आ गया है और चूरा खाके हम लोग साम तक या कल तक आप कुछ अच्छा बिहार का देखिएगा और बदलाओ यहां निस्चित तोर पे होने जा रही है सुसासन की सरकार बनने जा रही है फिर से फिर से एक बार सुसासन की सरकार पहले नहीं कि पहले तो देखिए रहे थे कि आप रात में निकलना भी मुश्किल लग रहा था बाइक से चलना भी मुश्किल रहा था चलते चलते मुबाइल छीन लेता था सब इसके लिए अब सुसासन की सरकार क्यों सकता पड़ गई है ज़रूरी है चाय यहां पिया जाए पुलटने दीजिए जो भी फैसला होगा बिहार कही तो पैसला होगा और यह कोई नया बात भी नहीं है कि किसी को अच्छे रज हो या हर्स हो ठीक है न कि यह हमेशा होते आया है राजनीति में और बिहार के राजनीति में तो आम तो आप जानने कि बीना गटबंधन आज तक किसी का सरकार यहां नहीं बना है और उनके पास कोई अप्षन भी नहीं है ठीक है ना जो आगे का अगर उनको चा कि राजनीती में रहना है और सर्भाईव करना है तो बीना भाजपाय और भागवा के साथ हुए अब भिहार में जो देश का जो अभी मन बना लिया है नहीं मुमकिन है और नहीं है इसलिएอ। सबसे पहला रंग कौन होता है बगवा और सबसे नीचला रंग कौन सा होता है। खड़ा तो भागवारंद आप समझे कि बीजेपी है और जो हरा रंग है वह आप उसको आर्जेडी मान लीजे एक्जामपल उदारन के तौर पर और बीज का जो जंडा है ना बीज का जो कलर है वो कौन सा कलर होता है वाई सफेद उसको आप मान लीजिए जदिव अब यह आ आज नीति का ऐसी चीज है जो कभी कुछ भी हो सकता है जदिव का पेट मिला हुआ है नितिश चाचा का नाम पहले नितिश चाचा रखा गया फिर पल्टूराम रखा गया अब इनका नाम महा पल्टूराम हो गया अब घर वापसी है अब इनका कुछ नहीं होने वाला है र ग्राहते बेखाँ आंग को ब्रीं मिल चाहिए। था फिस के लिए जो कोई भी सब्सक्राइब गढ़े। ότι जब तक प्रीखारका झालू तब तक रहे गा लालू। ज सबसे पहले कहेंगे, कि स्रीडाम मंदिर का ुठ्घातन ब्र्यदी ने किया था.. अब और भागवदया उनका हो गया है अब तो जो चाहेंगा वो स्रीराम करेंगे सिंपल अब जो चाहरे थे वह हुआ है सबसे प्रब्ले बिहार से सुरू हो गया है या मैं बिहार में भी राम राज आएगा आगा आपको क्या लगता है कि हर कोई हर कोई बीजेश्पी को सप तो मीट जाएगा 40 सीट है यहां पर 40 सीट में 40 सीट बीजेपी के खाते में गिर जाएंगे तो कम से कम जदियू बहुत अच्छा काम कर रहा है कि वहां से गटबंदन तोड़कर और वह एंडिये के साथ गटबंदन करके अपना भविस्ति को सही जगह पे रख रहा है नहीं तो पता चलेगा कि जदियू के खाते में एक भी सीट ना आया एंपी का और उसके बाद आपको पता है क्या होना है तो सब्सक्राइब